नमस्कार मैं आसे इस पाठा का आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षाप्लस में यह मारस JSA के टाइपिंग डेट आपकी आचोकी है ताफी बच्चे बोल ले थे तो टाइपिंग से रिलेटेड एक वीडियो बनाईए कि कैसे टाइपिंग होगी क्या हमें कितने वर्ड का पैराग्राफ मिलेगा स्पीड कैसे काउंट होगा बैक स्पेस एलाओ होगा की नहीं होगा वर्ड हाइलाइट होगा की नहीं होगा और यह मारस इन सब ही के जो एक पेपर का कंडेक्ट जो दिया गया था वो NTA को दिया गया और NTA जैसे आपकी टाइपिंग कराई है KVS जैसे का इससे पहले आपकी टाइपिंग हुई थी तो उसी के बिहाब पर मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चांसिस हैं बाकी कुछ बदलाव होता है तो वो notification जब भी आपका admit card आएगा उसके साथ आपका एक पूरा का पूरा notification इंस्ट्रक्षन जारी होता है जैसे KVS में जारी हुआ था admit card के साथ वैसे ही आपका instruction जारी होगा वहाँ पर हम आपको फिर detail बता देंगे कि कुछ changes हुए है की नहीं ये पूरी जानकारी आपके KVS JSA के admit card जो पिछली बार exam हुआ है उसका यो typing हुआ है उसी के बिहाब पर है उसी के according है तो चलिए हम बात कर लेते हैं जो आपका typing है वो आप सभी को पता है कि 15-16-17 माई को आपको देली में conduct कराए जाएगा जो वेनु है वो आल इंडिया इंसिटूट अफ लोकल सिर्फ गवर्रमेंट AILSG तागरपुर बस स्टॉप नियर लेंड मॉर्क है आपको दिया गया जो देली में है और सबकी typing देली में ही होगी ये धियान रखेगा तो पहले से अपना-पना टिकट बुक कर लो ये धियान लिस्ट में आपका दिया गया है कि किसकी typing कब है तो उसके कॉर्डिंग अपनी टिकट उकट बुक कर लिजे अब हम आते हैं कि typing डिटेल में हिंदी और इंग्लिस चीक है अब क्या इसमें दोनों typing करना है नहीं आपको single एक typing करना है दोनों typing आपको नहीं करना है आप इन में से कोई एक typing आप कर सकते हैं दिहान रखिएगा इसके लिए स्पीड है आपकी 30 वर्ड पर मिनट और हिंदी typing में एक दिक्कत होती है कि कुछ लोग काते हैं कि सर मुझे font नहीं पता है अभी तर या maximum बच्चे अगर हम बात करें अलग-अलग state में अलग-अलग font चलते हैं जादे तर जैसे UP की बात करें तो मंगल इंस्क्रिप्ट चलता है तो हिंदी में के वियस में भी बच्चे यही सोच रहे थे कि रेमिंटन गेल तो देगा ही देगा option में लेकिन साब सब्दो में लिखा था वहाँ पर की सिर्फ मंगल इंस्क्रिप्ट चलेगा तो यह ध्यान रखिएगा हिंदी टाइपिंग वाले जितने भी बच्चे हैं दिमाग पहले से mind make up बना लिजिए कि 30 वर्ड की speed चाहिए और आपको मंगल इंस्क्रिप्ट का font आप को type करने के लिए आएगा कमें जो होगा typing का वह 10 minute आपको मिलेगा ठीक है और जो paragraph मिलेगा आपको typing के लिए तो हिंदी के paragraph में साढ़े 300 word आपके रहेंगे ठीक है कोई जरूरी ने जिसे मालों अगर 30 word है तो 30 word इंटू 10 minute करोगे तो 300 word ही करोगे तो वह साढ़े 300 word देता है एक्स्टा बना के देता है ऐसा नहीं कि जितना आपका है उतना ही आए तो वह एक्स्टा आपका word रहता है यह धिहान रखिएगा आप सभी अब एरर कैसे काउंट हो का यह आपके जैसे में भी नहीं बताया था कि एकुरेसी क्या जाई है एकुरेसी नहीं वहाँ पर डिसकस किया था लेकिन जो net speed आपकी ली जाती है वही काउंट होगी और net speed के दो फॉर्मूले होते हैं वो दोनों में बता दूँगा उसमें से दूसर नहीं करना है बार-बार में बोला जो इंग्लिस टैपिंग वाले बच्चे हैं उनको speed तेज चाहिए थोड़ा 35 वर्ड चाहिए क्योंकि इंग्लिस टैपिंग आसान होती है इसके में जो आपका paragraph आएगा उसमें 400 वर्ड रहेंगे टोटल 400 वर्ड रहेंगे टाइम इसमें 10 मिनिट लगेगा font का कोई issue नहीं होता है इसमें no issue font का कोई भी issue नहीं होता है कि आपको कोई particular font पे typing करनी है जो भी होता है लेकिन एक बात पहले से mind make up कर लो कि जो jsa वाले बच्चों के साथ हुआ है जैसे font बहुत छोटा छोटा दिखता है तो उसके लिए पहले से तयार क स्क्रीन होगी स्क्रीन पर आपको मैटर आएगा जो मैटर होगा वो स्क्रीन पर होगा स्क्रीन पर आपका मैटर होगा कैसे होगा मालों यह स्क्रीन है आपको स्क्रीन है यहीं पर छोटा सा आप देखोगे तो यहां मैटर होगा यहां बॉक्स आपका बना रहेगा टाइप मैंने का जैसे यहां पर टाइप करते जाओंगे matter आपके आपको थाईपिंग करना होगा यह आपका टाइपिंग एरिया रहेगा दैसे आप स्क्राइब करोगे अपने पोई स्क्रॉल होता है वह पैराग्राफ नीचे भूआ एक लेकिन एक बात यह होता है कि जो हां आप टाइपनी तूल में प्रैक्षिस करते हो वहां वर्ड हाइलाइट होता है यही सोचे थे बच्चे कि KVS में JSA में बी वर्ड हाइलाइट होगा बैक स्पेस भी काम करता है कि अगर आपने स्पेस भार दिया इस्पेस के बाद नहीं बैक स्पेस काम करता था लेकिन अगर कोई वर्ड टाइप कर ले ओ मालो आपने टाइप किया R यह RAM लिखना है आपने ROAM कर दिया और अभी आपने space नहीं लगाया तो आप backspace से इसको सही कर सकते हो ROAM कर सकते हो ठीक है यह आपके typing software में चीजे होती है लेकिन यह आपके KVS JSA में यह feature नहीं है कुछ लोग काते हैं backspace allow है तो उसी के भी हाफ में बोलाओं कि अब बाकी तो detail जब आएगा तब पता चलेगा EMRS JSA की भी agency वही है तो chances यहीं है कि आपके word highlight नहीं होंगे backspace भी आपका work नहीं करेगा इसके लिए mind make up पहले से आप कर लीजिए और क्या जरूरी information है वही वाला backspace allow है की नहीं तो no backspace आपका allow नहीं है यह ध्यान से सुन लीजिएगा कई की बच्चे यहां से सोचते हैं की नहीं backspace अलाओ है हम कर लेंगे गलस ही जो भी है तो mistake कम से कम करिएगा नहीं तो आपकी net speed down हो जाए ठीक है उसके पास word highlight नहीं एक होता है कि word highlight होता है तो typing करने में असानी होती कि हम कहां पे हैं हमें paragraph हमें line पता चलती है उस तरह से इतने छोटे space में हमें confusion होता रहता है कहां पे तो इस confusion से JSA वाले बच्चे KVS में जूज चुके हैं कुछ बच्चे आप लोगों में से भी होंगे जो दिये होंगे वो खुद जानोंगे क्योंकि मेरी वीडियो पड़ी हुई है KVS की आप देखोगे वहां सब बच्चे comment किये हैं already comment किये हैं कि सर ऐसा ऐसा हुआ था हम सोच के गए कुछ और हुआ कुछ और तो उसी के हिसाब से मैं आप लोगों को तयार कर रहा हूँ कि mind item आपका set रहे कि वहां पे system आपके अचानक बंद भी होते रहते हैं इसलिए speed अपनी जादे से जादे रखो जैसे आपका 35 मांगा है तो 50 रखो हिंदी में 30 मांगा है तो 45 की speed रखो ताकि आपको कोई भी जो है अगर लिच आता है वहाँ पर टेकनिकल तो उसके लिए आप तयार रहो तो यह आपका confirm हो गया अब speed की बात करें कि speed कैसे count होता है तो basically दो तरीके होते है speed आपके net speed पर ही आपका होता है net speed ही आपको लिया जाता है अब उसमें एक state level पर maximum यह आपके formula काम करते हैं जहां total type character जितना आपने character type किया उसको 5 से divide किया जाता है फिर total mistake निकालके जो time आपको दिया गया है उससे divide कर दिया जा तो उस हिसाब से आपने अगर मालो 300 word है 300 character type किया total mistake आपने 10 किया 300 को 5 से divide करोगे यहां पर यहां 60 हो जाएगा और 60-10 करोगे यहां 50 और 50 का जो यह speed आपका आपका जो time taking है मालो एक simple सा मैंने यहां पर लिया तो यहां जो भी 10 minute 5 minute जो भी time होगा उसके coding आपका speed जाला जाता है जो भी जितने भी आपने word आप character count करोगे character count होता है word नहीं ठीक है character मतलब ऐसे जब भी type करोगे जैसे character यह यन, e, t, s, p और space भी count होता है finger speed जो दिये हो तो यह सभी character को count करता है यहां total type character बोला है फिर उसको हम लोग word में convert करने के लिए 5 से एक general होता है उससे हम लोग divide करते हैं फिर आपका यह mistake हम लोग जितना होगा उसे minus करते हैं यहां पर क्या है यह chances है कि अभी इसका तो कुछ confirm हो नहीं पाता है कि वो किस formula का अब detail जब देंगे क्योंकि KVS में भी उन्होंने formula कुछ नहीं दिया था formula नहीं दिया था कि अनाही accuracy बताया था तो जाहिर सी बात है कुछ भी पताया नहीं तो वो इन ही दो formula में से काम कर सकते है नेट speed में एक जो होता है कि number of total word type जितना आपने word एक एक word महले यह net speed ऐसे करके total यह जो आपने type किया है कितना word आपने type किया number of mistake into 10 और आपने mistake कितना किया उसको घुनाय कर दिया जाता है फिर आपका time आता है divided by time यह सबसे खतरनाक होता है अगर यह लगा तो बहुत से लोग disqualify हो जाते हैं यह वाला तो ठीक होता है और इसमें यह जहां लगता है वहाँ साइद accuracy आपकी दी जाती है कि यहां 5-15% आप गलत कर सकते हो चाहे 10% गलत कर सकते हो जहां यह लगता है वहाँ पर chances होता है कि यह रेसी रेसी नहीं दिया जाता है और यह net speed निकालने के लिए formula लगाया जाता है अब वो depend करेगा अब बाकी detail आता है आपके admit card के साथ instruction तो उसमें देखा जाए कि क्या उसमें यह कुछ दिया है कि speed के बारे में यह आपने हिसाब से क्योंकि उनका जो चलता है अपने हिसाब साही चलते हैं कि उनका उतना speed आना चाहिए इसलिए मैं बोलाओ कि गलती में है गलती से गलती से speed आपकी डाउन होगी तो गलती कम से कम करिए बहुत कम करिए पांसाथ गलती आप बस करिए टाइपिंग में इससे ज़्यादे कोसिस मत करिए कि गलती हो क्योंकि यहाँ ना backspace काम करेगा न अब ही आप highlight भी कर देख रहे होंगे तो कोसिस करिए कि जब typing अब practice कर रहे हैं तो यह आपके जो होते हैं features इसको disable कर दीजिए आपके उस software में आते हैं disable करने के option तो एक बार disable करके भी अब typing start कर दीजिए अपनी ताकि आपको उस माहोल का एक अनुभव हो सके और जब आप आप exam में जाएं तो आप पहले से mind setup रहें कि अरे यह क्या हुआ backspace नहीं काम कर रहा वर्ड highlight नहीं काम कर रहा तो यह चीज़े आपको कहीं नहीं clear रहे crystal clear वह सकता है देखो demo देते हैं कि नहीं देते हैं बाकी depend करता है chances तो बहुत कम है अगर demo देना होता तो पहले देते है यह typing का तो अब demo नहीं देंगे लेकिन जब आप typing करने जाओगे वहां पर सब आपका पहले demo typing होता है ठीक है एक छोट कुछ word आपसे demo में type कराया जाएगा आपके keys सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं यह बार चेक कर लिजिएगा बाद में आपको दिक्कत होगी तो फिर कोई नहीं जल्दी सुनता है जब demo typing आपके start होगी एक तरह से जैसे start होना रहता है तो पहले एक या दो मिनट वो demo typing कराते हैं कि आप सभी की को प्रेस करके देखिए सही से आपकी keys चल नहीं है की नहीं ऐसा तो नहीं की प्रेस कर रहे हो कुछ दिर बाद वहां पर सो ह रहा है तो यह सब सिस्टम में अगर दिक्कत आ रहे हैं तो आप तुरंट जो है exam coordinator जो आपका होगा उनसे आप बात करिए कि मेरे की में दिक्कत है वो key change हो जाएगा तो इसलिए वो demo typing कराई जाती है तो उसके लिए पहले से आप तयार रहेगा तो बाकी जो भी आपके और doubt है typing से related को comment में करिए मैं कोसिस करूँगा उसे भी clear कर दूँ लेकिन maximum जितना हो सकता है वो मैंने आपको बता दिया जो जरूरत है आपके इसमें से दोनों में से कोई एक typing करनी है speed जो लिखा है उससे जादे ही कोसिस करिए कि आपकी रहे क्योंकि exam hall में अगर आप तोच र आता है इसी लिए speed हमेशा 10-15 जादे ही रखो जो आपका मांगा हुआ है तो इसी हिसाब से इतने ही paragraph लेकर आपसे typing स्टार्ट कर दो बाकी जैसे admit card आप लोगों का आता है उसमें जो instruction होता है उसके बारे में मैं जरूर बताऊंगा chances यहीं है कि 90% यहीं चीजे रहें क्यों के इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं मस्त रहिए स्वस्त रहिए जबरदस्त रहिए